आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question है आपको बताना the correct order of acidic is. So acidic का करेक्ट ऑर्डर बताना। अब देखो यहाँ पे क्या है, फिनॉल डेरिवेटिव है और फिनॉल भी है। तो अगर हम फिनॉल की बात करता हूँ, सो फिनॉल जो है आपका ऊपर है लोन पेयर। तो एसिडिक करेक्टर कब डिफाइन होता है, जब ये क्या है अपना एक H plus releasing tendency is known as the acidic character. जितनी जल्दी एच प्लस रिलीज कर देंगे उतना उसका एसिडिक करेक्टर होगा। मतलब कि क्या है कि जो आपका एच प्लस रिलीज होने के बाद ये बनाएँगे फिनॉक्साइड आयन। क्या बनाएँगे, फिनॉक्साइड आयन। सो जो फिनॉक्साइड आयन बनता है वो स्टेबलाइज होना चाहिए। दूसरा, जो इसका कॉन्जुगेट बेस जितना ज़्यादा स्टेबलाइज होगा उतना ही अच्छा क्या होगा, एसिडिक होगा। तो ये जो फिनॉक्साइड आयन है ये आपका क्या है, ये आपका स्टेबलाइज होता है इस तरीके से और आपका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर फॉर्म करता है और इस तरीके से ये पूरे रिंग में कॉन्जुगेशन करता है। फिर इस तरीके से आएगा और यहाँ पे फिर डबल बॉन्ड हो जाएगा। ये जो है आपका फिनॉक्साइड आयन ऐसे फाइव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में पॉसिबल हो सकता है और आपका ऑर्थोपैरा पर आपकी नेगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है। इस वजह से ये जो स्टेबलाइज है ये फिनॉक्साइड आयन आपका ज़्यादा स्टेबलाइज होता है और इसके फाइव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की वजह से, मैं पूरे नहीं बनाया हूँ, सिर्फ इतने बनाने से भी हमारा काम चल जाए। फाइव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की वजह से फिनॉक्साइड आयन वेरी स्टेबल, ठीक है, जो आपका प्रोडक्ट है वो स्टेबलाइज हो रहा है। अब इस पे, अब इस फिनॉक्साइड आयन पे जो ग्रुप लगे होंगे, लेट सपोज जो भी ग्रुप लगा हुआ है पैरा पे लगे हुए हैं, तो आपका एक इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग है ग्रुप है, एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। तो जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होंगे वो क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ खींचेंगे। इट, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ क्या करेंगे, खींचेंगे। सो, इस खींचने की वजह से जो आपका ओ पे नेगेटिव चार्ज है वो आपका थोड़ा बहुत कम होगा, क्योंकि अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींच रहे हैं। तो आपका क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इसकी, आ, स्टेबल होने की, ए, मतलब इसका नेगेटिव चार्ज जो है वो स्टेबलाइज करने में मदद करेंगे। मतलब इट इंक्रीजेज दी एसिडिटी। ये क्या है, एसिडिटी को इंक्रीज करते हैं। अगर स्टेबलाइज होने में मदद करते हैं तो एसिडिटी को इंक्रीज करते हैं, मतलब नेगेटिव चार्ज जो है ओ पर वो आपका कम हो रहा है। इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप जो होते हैं वो आपकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करेंगे, मतलब ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऊपर बढ़ेगी तो स्टेबलाइज नहीं हो पाएगा, स्टेबलाइज नहीं होगा तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को मतलब एसिडिटी ऑर्डर जो है वो आपका डिक्रीज हो जाएगा। तो जो फिनॉल डेरिवेटिव होते हैं उनमें अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है तो उनका जो एसिडिक ऑर्डर होता है वो सबसे ज़्यादा हो जाएगा, तो थर्ड जो है वो आपका सबसे ज़्यादा हो जाएगा। और जो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होते हैं वो, अ, फिनॉल की एसिडिटी को डिक्रीज कर देते हैं, सो आपका सबसे लास्ट में आ जाएगा सेकंड और बीच में आ जाएगा first. This is the order, ठीक है। सो, अ, ऐसा ऑप्शन कौन सा है आपका B. So B is the correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।